So what's up guys, कैसे हो आप सब, आप सब का स्वागत है अगें से हमारे चैनल के एक और बैतरीन सी वीडियो में So guys, आज की वीडियो में basically मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि guys हमारे जो 0.19.0 का update आया है beta version में उसमें guys आपको training mode कैसे देखने को मिलेगा और guys, कब देखने को मिलेगा इसके साथ-साथ guys, Falcon का event का भी leaks आ चुका है मेर पे जिसमें guys, confirm हो चुका है कि guys, आपको 0.19.0 में Falcon free में मिलने वाला है So guys, वीडियो का end तक देखते रहना और guys, अगर आप हमारे चैनल पे new हो तो guys, जल्दी subscribe कर लो क्योंकि guys, हमारे चैनल पे सबसे पहले आपको वीडियो मिलती रहेगी PUBG Lite के related So guys, शुरू करते हैं आज की वीडियो को So guys, जो अभी 0.19.0 का update आया है उसमें guys, अभी ज़्यादा चीज़ है तो आपको देखने को नहीं मिलेगी लेकिन guys, अभी कुछ दिन के बाद guys, एक और update आने वाला है बेटा वर्जन में जी हाँ guys, मैं आपको बता दूँ कि guys, बेटा वर्जन में अभी आपको और भी update देखनों को मिलेगा जिसमें guys, आपको training mode भी देखनों को मिल जाएगा और साथ ही साथ guys, आपको miramar map का तो confirm leaks इसी में दिख जाएगा इसी अपडेट में तो guys, boom guys, देख सकते हो हमारे अभी pubg mobile light में mirado गाड़ी देख सकते हो guys, कत्य जहर यार ये गाड़ी लगती है मुझे और guys, मेरे इसका skin भी है pubg mobile में लेकिन guys, pubg mobile light में ये अब आया है अब guys, यही leaks होता है miramar map का क्योंकि guys, यह जो गाड़ी है, यह miramar map में देखने को मिलता है और guys, अभी आप lobby के पीछे जो गाड़ी देख रहो हो जो खड़ी है वो भी गाड़ी guys, miramar map में ही देखने को मिलता है so guys, अब तो यह चीज़ confirm होई चुकी है guys, miramar map आएगा ही आएगा और guys, जैसे मैंने पिछली leaks में बताए था कि guys, आपको arcade mode से payload mode को हटा दिया जाएगा और उसके बतले guys, zombies mode और training mode को add किया जाएगा so guys, अभी इस वाले update में guys, payload mode को हटा तो गया है लेकिन guys, सिर्फ और सिर्फ zombies mode को add किया गया है लेकिन guys, अभी कुछ दिन के बाद फिर से update आने वाला है जिसमें guys, आपको training mode भी देखने को मिल जाएगा so guys, अभी जो है, इसमें Halloween mode पे भी अभी काम चल रहा है so guys, अभी Halloween mode में भी भी बहुत सारी चीज़े आपको देखने को मिलेगी so guys, अभी मैं बता देता हूँ आपको guys, Falcon के event के बारे में so guys, मुझे पता है guys, 99% guys, training mode और जो Falcon का event है इस चीज़ के इंधियार में है हमारे भाई लोग so guys, आपको मैं बता दूँ कि training mode तो आना confirm है और guys, जो 0.19.0 में guys, आपको फिरी में Falcon भी मिलने वाला है so guys, अभी मैं बता दूँ कैसे मिलेगा so guys, जैसा कि आप सो को पता है guys, PUBG Mobile में इस टाइप का event चलता था जिसमें guys, आपको घोसले टाइप के मिलते थे कबूतर वाले और guys, हमें ये कहीं पे भी ऐसे करके PUBG Mobile Lite में भी यही event देखनों को मिलेगा कि आपको पूरे वरेंगा मैप में या किसी भी मैप में आपको इस टाइप के nest देखने को मिल जाएंगे कबूतर वाले जो कि किसी भी location में हो सकते हैं, east port हो गया, 30 हो गया, और ये जो है center load कहीं पे भी guys, आपको देखनों को मिल सकता है इस टाइप का egg और guys, इस egg के पास जाके आपको फिरी में falcon मिल जाएगा उसी match में तो guys, अभी इस वाले event का confirm आ चुका है कि ये वाला event आपको देखनों को मिल जाएगा कि आपको location पे जाना है, आपको ये egg दिख जाएगी कहीं पे भी location में वरेंगा map में और वहाँ पे जाके आप simply वहाँ पे falcon आपके पास अपने आप आ जाएगा उस match के लिए तो guys, ये चीज भी काफी अच्छी लगी जब तक हमारा फिरी वाला event नहीं आता है और guys, जो मैंने इस update में notice किया, उसमें guys, मेरेको RPG यार कभी भी यार इस match में नहीं देखी क्योंकि guys, मैंने बहुत सारी match खेला अब तक beta version में 19 point का लेकिन guys, RPG नहीं मिला मेरेको कहीं पे भी इसका मतलब यही है guys, जो हमारा beta version है, उसमें RPG हो चुका है remove और guys, ये बहुत अच्छी बात हो जाती है अच्छे अच्छे pro player, legend player जो भी थे RPG की वज़े से हार जाते थे लेकिन guys, अब अच्छा चीज कर दिया है और guys, साथ ही साथ जो S12K से परिशान थे guys, उनके लिए भी खुसकवरी है कि guys, S12K का थोड़ा damage कम कर दिया है आप guys, आप S12K वाले को AR से मार सकते हो तो guys, ये भी चीज काफी अच्छी हो गए 0.19 में और guys, एक और अच्छी बात मेरे को लगी इसमें guys, high damage भी guys, आपको 15 से 20% ज़्यादा देखने को मिल रहा है लेकिन guys, मैं expect करता हूँ और भी जो हमें update देखने को मिलेगी कुछ दिन के बात इसमें update बहुत सारी आने वाली, मैं आपको clear कर दूँ और guys, उस update में guys, आपको high damage और भी बढ़ाया जा सकता है तो guys, high damage बढ़ाने के साथ सा guys, थोड़ा सा aim assist और low होगा तो कोई दिक्कत निभाई, कोई matter नहीं करता लेकिन हमें high damage चाहिए क्योंकि guys, अगर हमें अच्छा player बनना, अगर हमें पूरा squad को finish करना अकेले तो guys, हमें high damage तो मंगता ही मंगता है तो guys, ये चीज़ भी काफी अच्छे लगी और guys, आप सबसे एक request है, अगर आप चाहते हो guys, training mode आपको जल्दी से जल्दी देखने को मिल जाए तो guys, comment box में लिख देना, hashtag training mode क्योंकि guys, हमारी वीडियो, pubg mobile light officials भी देखती है अगर guys, comment box में अगर जादेश जादा उन्हें training mode का comment दिखेगा तो वो guys, जल्दी से जल्दी हमें training mode देने की कोशिस करेंगे, pubg mobile light में so guys, comment में, hashtag training mode जरूर लिखना, मत भूलना तो guys, कैसी लगी आज की वीडियो यार, एक बार like कर देना और guys, ऐसी ऐसी बैतरीन वीडियो देखना चाहते हो, pubg light के related तो guys, हमारी चैनल को जरूर से subscribe कर लेना so guys, मिलते हैं आप से next or amazing वीडियो के साथ तब तक के लिए, tata, bye bye, love you झाल, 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 झाल